दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल इस्टेडी विथ अनूप पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं 36 गड़ खाद आपूरती निरिचक भरती 2022 यानि कि 36 गड़ में जो फूड इंस्पेक्टर की वेकेंसी निकली है इसके बारे में हम लोग बात करेंगे तो क्या बात करेंगे कि इस वेकेंसी में जो सलिबस है उसका मैथ सब्जिक्ट है न तो उसके हम टॉप 10 टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे कि अगर आप जैसे कि exam 20 फरवरी को है ठीक है तो उतना ज़्यादा time नहीं है कि आप सारे topics कर पाएं अगर आप पहले से तयारी नहीं कर रहे थे तो ठीक है लेकिन अगर आप पहले से तयारी कर रहे थे तो आपका सलेवस हो ही गया होगा लेकिन हाँ अगर आपने तयारी अभी कुछ समय पहले चालू की है और आपका math topic और आपका math subject complete नहीं होगा है तो मैं कुछ ऐसे topic बताऊँगा जिने से question आने की संभावना सबसे ज़्यादा रहती है ठीक है इने topics के अलावा भी एकात दो question चार question बाहर से आ सकते हैं लेकिन maximum question रहेंगे वो यहीं से रहेंगे 100% लाना भी नहीं है और चाहिए भी नहीं लगभग 70% के आजपस अगर आपका आजाता है तो आपका selection हो जाएगा ठीक है तो कुछ ऐसे topics के बारे में बात करेंगे जिने से maximum question पूछे जा सकते हैं ठीक है तो आई यह start करते हैं लेकिन उसके पहले अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लिजिए साथ ही बिल आइकन को जुरूर दवाएए ताकि आने वाले वीडियो को notification आप तक सबसे पहले पहुँचे तो आई यह start करते हैं दूस्तों मैत के top 10 topics ठीक है इतना पहले आपको करना है और अगर इतना करने के बाद अगर आपके पास time बचे ध्यान रखें कि पहले इन 10 topics को इसके बाद अगर आपके पास time बचता है और ज्यादा तो आप other topics को पढ़ सकते हैं ठीक है लेकिन पहले आपके यह complete होने चाहिए पहला topic क्या है लेकि उसके पहले देखें तो अगर आप 36 गड़ food inspector की तयारी कर रहे हैं तो हमारे द्वारा दो test paper ध्यान रखें दो model test paper बनाया गया है जो मात्र 39 रुपए में ध्यान रखें 39 रुपए में दो test paper आपको दिया जा रहा है और अगर आप यह test paper लीना चाहते हैं ठीक है तो आप 93 99 79 0996 इस नंबर पर आप whatsapp करके test paper ले सकते हैं ठीक है तो बात करते है topics की देखें पहल ही basic है और हम रखें कि आपको ऊपर ऊपर से नहीं पढ़ना है कि देखें कम topic पढ़िए लेकिन उसको अच्छे से पढ़ेंगे ठीक है तो पहला है number system इसको अच्छे से करना है इसके परसेंटेज यानि प्रतिसत इसके बाद profit loss यानिकी लाभानी इसके बाद आउसत यानिक की रेशियो इसके साइसी आई यानिकी सिंपल इंट्रेस्ट और कंपाउंड इंट्रेस्ट यानिकी हिंदी मोले तो चक्र विद्धी व्याज और साधारन व्याज ठीक है इसका बीजगडित यानि एलजेब्रा इसके बाद छेत्रमिती यानि मेंसुरेशन और चाल समय दू है. इसको भी आप कर लीजィेगा. तो अगर आप ये 10 टॉपिक स्कलने तो maximum question यहीं से पूछे जाने की समभावना रहेगी. और पहले आप ये 10 टॉपिक कल लेते हैं और उसके बाद अगर आपके पारitted है परियाप्त, क्यूंकि exam भी 20 तारीक को है, तो अगर ये टॉपिक् पहले हो जाते हैं तो इनका रिवीजन करके दो से तीन बाग आप जो है दूसरे टॉपिक्स इसके अलावा जो भी बचे हैं तो आप उनको कर सकते हैं दोस्तों यही थे टॉप 10 टॉपिक्स नंबर सिस्टम, परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस, आउसत, अनुपात, SICI, 25 से 80 बोल दीजे, ठीक है, इससे कम क्योश्टन इन टॉपिक्स से नहीं पूछे जाएंगे, तो अगर आप इतना टॉपिक कर लेते हैं, तो मैथ सेक्षन के कारण आप फेल नहीं होंगे, ठीक है, इसके कारण आप आगे ही रहेंगे, और इसके बाद आपको अधर टॉपि परचे हैं, इस से जादा आपके पास टाइम नहीं है, ठीक है, और इक्जाम डेट बढ़ने की संभावना तो भी ना के बराबर ही है, और ध्यान रखें कि जो टॉपिक्स आप करेंगे, उनको एक बार करके छोड़ नहीं देना है, ठीक है, इनका आप दो से तीन बार है, ठीक है, तो माहल है टाइप वण्जो है, टाइप ओन कि आप दस से बिस क्योशन टाइप न के करिजिए, इस के बत, 10 से 20 question type 1 के कर लीजिए इसके लिए type 2 आता है type 2 के भी 10 से 20 question कीजिए इसी पर घर हर type के 10 से 20 question आपके बने होने चाहिए याप घर में पहले ही बना ले उस type के questions को ताकि अगर आप exam में उस question को पाएं तो आपका जो है देखते ही वो question solve हो जाए क्योंकि exam में उतना जाता time नहीं रहता है और इसको जल्दे से जल्दी आप complete करने की उसस करें ताकि आप revision भी 2 से 3 बार कर सकें तो आसा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया हुगा अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को like करें, share करें और चैनल को subscribe करें साथे, bill icon को जरूर दवाईए ताकि आने वाड़े वीडियो को नोटिपिकेसन आप तक सबस्ते पहले पहुँचे धन्यवाद